करेंगे 14 जनवरी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स, तो इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखिए। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मिलते हैं आपको डेली Current Affairs MCQ, साथ ही मिसलेनियस टॉपिक्स का डिस्कशन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डेली MCQ Manthan. दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन रिलेटेड है Dzukou valley से। आपको बताना है ये कौन सी बॉर्डर पे लोकेटेड है? Nagaland Manipur, असम अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम Manipur, मेघालय असम। तो ये अभी ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि यहाँ पे फिलहाल फायर लगी हुई थी, इसलिए ये न्यूज पे था। ये काफी फेमस वैली है, इसलिए इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो, तो इसका सही आंसर है ए, Nagaland और Manipur के बॉर्डर पे हमारा ये Dzukou valley लोकेटेड है। आप जैसा कि आप यहाँ पे मैप पे देख सकते हैं, ये वैली को हम लोग वैली ऑफ फ्लावर के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पे फायर प्रोन रीजन है, मतलब इसमें फायर यहाँ पे वैली में लगते ही रहते हैं। ये करीब 2015, 12, 14, सॉरी 10 और 6 में यहाँ पे फायर पहले भी लग चुका है। ये हमारा बॉर्डर पे है, Nagaland और Manipur के बॉर्डर पे है, और ये डिस्प्यूट में रहता है दोनों Nagaland और Manipur स्टेट्स में। थोड़ा Manipur के बारे में देखते हैं। Manipur की कैपिटल हमारे इम्फाल, ये हमारे यूटी था 1956 तक, ये बाद में स्टेट बन गया है 1972 में। इसका फेमस जो पुराना नाम है, एग्जाम में जो कभी कभी पूछा जाता है, कैंगली पैक और मैथिली पैक के नाम से हम लोग Manipur को भी जानते हैं। पोलो गेम, ये जो आप देखते हैं घोड़ों पर सवार होकर के अंग्रेज खेलते हैं ना, तो ये गेम यहीं से कॉपी किया गया है अंग्रेजों के द्वारा, और बाद में वो फेमस हो गया है यूरोप में। जवाहरलाल नेहरू ने Manipur को ज्वेल ऑफ इंडिया भी बोला था। Manipur की जो है नेबरिंग स्टेट्स हमारी आप देख सकते हैं, ए एन एम के आप एक्रोनिम से याद कर सकते हैं। ए से हो गया असम, एन से हो गया Nagaland, एम से हो गया मिजोरम। और जो एक और कंट्री से नेबरिंग है हमारी Manipur, तो वो कंट्री का नाम है म्यांमार। लोटक लेक, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये एग्जाम में पूछा जाता है। ये यहां पे जो है वर्ल्ड का ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, और यहां पे जो आइलैंड बनता है, फ्लोटिंग आइलैंड बनता है, उसको हम लोग बोलते हैं फुमडिश। और यहां पे 2011 सेंसस के मुताबिक हाईएस्ट सेक्स रेशियो था नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में। Manipur की जो फेमस डांस है मणिपुरी डांस, वो हम लोग उसमें लॉर्ड कृष्णा और राधा का जो है हम लोग कैरिकेचर करते हैं, उनकी स्टोरी को हम लोग उठा करके उस पर काम करते हैं, उसको उसको प्रेजेंट करते हैं मणिपुरी डांस में। Manipur के दो फेमस पर्सनालिटी हैं, एक है हमारी एमसी मैरी कॉम, इन्होंने जो है ये बॉक्सर है, इनमें मूवी, मूवी भी बन चुकी है जिसमें हमारी प्रियंका चोपड़ा ने इनका एक्टिंग किया था। ये 5 टाइम्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीत चुकी हैं। दूसरी हमारी इरोम सी शर्मिला, ये इनको बोला जाता है आयरन लेडी ऑफ Manipur. और हम अभी फिलहाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर है एन बीरेन सिंह। Manipur में कुछ कुछ और अभी अपडेट्स आए थे। एक था हमारा यहाँ पे Manipur के अंदर ही थौबल मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट था, ये हमारा Manipur के अंदर ही है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि ये कौन सा स्टेट में लोकेटेड है। तो ये हमारा थौबल मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जो हमारा लोकेटेड है Manipur के अंदर। अभी Manipur ने हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह को अवार्ड भी दिया था इनर लाइन परमिट के लिए।
तो ये दोनों बातों को आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has become fourth state in the country to successfully undertake urban local bodies reform stipulated by the Department of Expenditure Ministry of Finance के द्वारा। इस क्वेश्चन में पूछा गया है ऐसा कौन सा फ़ोर्थ स्टेट बन गया है जिसने Urban Local Bodies के reforms को पूरी तरीके से अडॉप्ट कर लिया है। तो सही आंसर है इसका Manipur. Manipur अभी इंडिया का फ़ोर्थ स्टेट बन गया है जिसने Urban Local Bodies reforms को अडॉप्ट कर लिया है, जो हमारी स्टिपुलेट करी गई, करी गई थी डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के द्वारा। और कौन कौन से स्टेट इसको पहले कर चुके हैं अडॉप्ट? तो फर्स्ट थी हमारी आंध्र प्रदेश, सेकंड थी हमारी मध्य प्रदेश, थर्ड थी हमारी तेलंगाना, फोर्थ बन गई हमारी Manipur. तो इससे फायदा यह होगा इस सारे नॉर्म्स को फॉलो करने का कि अब वहां की Urban Local Bodies करीब 75 करोड़ रुपए मार्केट से बोरो कर सकेगी, ओपन मार्केट बोरोइंग के थ्रू। इस पैसे को वो जनरेट करके वहां की हेल्थ और सैनिटेशन सर्विसेज पे काम करेंगी और जिससे कि वहां का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बढ़ेगा। तो Manipur के ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स थे जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में standing committee of national board of wild life की मीटिंग हुई थी, उसमें जो है Caracal नाम से किसी ज, कोई ज, प्रजाति है उसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज में डाल दे, देने की उसमें बात करी गई है। तो आपको बताना ये Caracal जो है, है, है किस चीज का प्रजाति है? टाइगर है, स्वैम डियर है, एशियन वाइल्ड बफेलो है या फिर कैट है? तो सही आंसर है ये हमारा एक तरह का कैट है, कैट की प्रजाति का हमारा ये Caracal है। तो Caracal की फोटो आप देख सकते हैं, बिल्कुल ये बिल्ली के जैसा दिखने वाला प्रजाति है, इसकी हाइट भी ज्यादा नहीं होती है। ये मेनली हमारा मिलता है मिडिल ईस्ट, अफ्रीका और साउथ एशिया में मिलता है। और हमारे इंडिया के अंदर जो कहां पे मिलता है, मात्र दो स्टेट में इसको देखा जाता है, गुजरात और राजस्थान में। राजस्थान में इसको हम लोग बोलते हैं क्या बोलते हैं हम लोग जंगली बिलाव, और मध्य प्रदेश में इसको बोलते हैं शी घोष। इसकी जो है कंजर्वेशन स्टेटस अभी देखा जाए तो आईयूसीएन में इसकी है लीस्ट कंसर्न, और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में जो है हमारे शेड्यूल वन के अंदर आता है। साइट्स में आ रहा है अपेंडिक्स वन में इसको इंक्लूड किया गया है। इसको मिला करके अब टोटल ऐसी 22 वाइल्ड वाइल्ड लाइफ स्पीसीज हो गई हैं जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड में अभी रखी गई हैं। Next question is next question is अभी हमारे गणतंत्र दिवस परेड होने वाला है, इसमें किसी कंट्री की सहस्त्र बल पार्टिसिपेट करने वाली है, उस कंट्री का नाम बताना है। उस कंट्री का नाम है Bangladesh. अभी Bangladesh की जो है सहस्त्र बल, जिसमें वहां की जो है करीब आर्मी होगी, नेवी होगा, एयर वॉरियर्स होंगे, सब एयरफोर्स होंगे Bangladesh के, वो लोग कंटीजेंट अभी इंडिया आ गई है और वो गणतंत्र दिवस परेड पे प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो ऐसा तीसरी बार हो रहा है कि जब हमारे रिपब्लिक डे पे कोई कंट्री यहां पे परेड में शामिल होगी। ये खास बात इसलिए भी है क्योंकि अभी 2021 में 50वीं साल हम लोग मना रहे हैं liberation war of Bangladesh.
थोड़ा Bangladesh के बारे में देखते हैं तो Bangladesh की कैपिटल है ढाका, करेंसी है टाका, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना। Bangladesh पे जो है कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि नेबरिंग स्टेट्स कौन कौन सी हैं, तो आपको ये ध्यान में रखना है। तो नेबरिंग स्टेट्स हमारी इंडिया की असम, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, साथ में हमारी त्रिपुरा, मेघालय, ये हमारे पांच स्टेट्स जो है नेबरिंग है हमारे असम से, ये इंपॉर्टेंट है। और इंडिया जो है लॉन्गेस्ट बॉर्डर शेयर करता है हमारे असम के साथ, सॉरी Bangladesh के साथ। इंडिया जो है लॉन्गेस्ट इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है Bangladesh के साथ। और यहाँ पे हमारी गार्ड करती है कौन सी हमारी पैरामिलिट्री फोर्स, तो बीएसएफ यहाँ पे हमारी गार्ड करती है इंडिया Bangladesh बॉर्डर को। Bangladesh के एक फेमस पर्सनैलिटी थे मोहम्मद यूनुस, इन्हें नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। ये माइक्रो फाइनेंस में काफी बढ़िया काम किया इन्होंने। Bangladesh जो हमारा सार्क और बिम्स्टेक का भी मेंबर है। Bangladesh के बारे में एक और पॉइंट अभी ध्यान में रखना है कि यहाँ की एक आइलैंड है जो अभी न्यूज में थी, उसका नाम है भासन चार। ये आइलैंड अभी क्यों न्यूज में था? क्योंकि Bangladesh जो है एक नया आइलैंड जो अभी बना था उसके ऊपर डिपोर्ट कर रहा है रोहिंग्याज को, वो आइलैंड का नाम है भासन चार। तो ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। Next question is recently Sadyr Japarov, अभी हाल ही में सदर जपारोव किसी कंट्री के प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, उस कंट्री का नाम क्या है? उस कंट्री का नाम है Kyrgyzstan. ये रेन की फोटो देखने में काफी हैंडसम है और काफी खुश लग रहे हैं इलेक्ट होने के बाद। Kyrgyzstan जो है अगर देखा जाए तो ये हमारा लोकेटेड है कजाकिस्तान और चाइना के बीच में। ये एक लैंडलॉक कंट्री है। पहली बात तो ये ध्यान में रखना कि हमारी लैंडलॉक कंट्री, जैसे हमारी अफगानिस्तान लैंडलॉक्ड है, हमारी नेपाल लैंडलॉक्ड है, भूटान भूटान भी लैंडलॉक्ड लैंडलॉक्ड कंट्री है, उसी तरह से ये हमारी ये भी कंट्री लैंडलॉक्ड है। यहाँ की कैपिटल का है बिश्केक, करेंसी हमारी सोम है, प्राइम मिनिस्टर यहाँ के है अर्टेम नोवी नोविकोव है। प्रेसिडेंट तो अभी हमने देखा सदर जापारोव यहाँ के प्रेसिडेंट बन गए हैं। इसके जो नेबरिंग स्टेट्स नेबरिंग स्टेट्स और यहाँ पे जो है कंट्रीज है, यहाँ पे ये कंट्रीज होगा तो वो होगा कजाकिस्तान, चाइना, तजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान। ये हमारा एससीओ का भी मेंबर है। ये तजिकिस्तान जो आप देख देख रहे हैं यहाँ पे जो है इंडिया का एकमात्र फॉरेन एयर एयरफोर्स base है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Next question is next question is the first ever ice climbing festival was celebrated in, पहली बार Ice climbing उत्सव कहां पे मनाया गया? तो सही आंसर है ये हमारा मनाया गया Leh के अंदर। Leh में नुब्रा वैली है, यहां पे इसको सेलिब्रेट किया गया। जैसा कि आप लोग जानते हैं ये Ice climbing जो है काफी फेमस है बाहर कंट्रीज में, उसी को देखते हुए ये हमारा एडवेंचर स्पोर्ट चालू किया गया है ताकि यहाँ पे टूरिज्म को बढ़ावा दिया सक, जा सके और यहाँ पे इकोनॉमी को डेवलप किया जाए। तो ये हमारा कहाँ पे चालू किया गया? Leh में। Leh में अभी हाल ही में इंडिया का हाईएस्ट मेट्रोलॉजिकल एक स्टेशन डेवलप किया गया है, तो वो भी आपको ध्यान में रखना है।
Ladakh जो है, लद्दाख की हमारी यूटी बनी थी अक्टूबर 2019 में और यहाँ के हमारे एलजी कौन है? श्री राधा कृष्ण माथुर। लद्दाख बॉर्डर करता है किससे? हमारे तिब्बत ऑटोनोमस रीजन से करता है, जम्मू एंड कश्मीर यूटी से करता है, हिमाचल प्रदेश से ये बॉर्डर करता है, साथ में चाइना से भी करता है। Next question is based on lithium reserves. अभी हाल ही में इंडिया के अंदर लिथियम रिजर्व्स को, को भंडार मिला है, आपको बताना है कौन से स्टेट में मिला है, तो किस स्टेट में मिला है? तो सही आंसर ये हमारा मिला है Karnataka के अंदर। Karnataka के हमारे मांड्या डिस्ट्रिक्ट में मिला है। तो ये करीब जो ज्यादा क्वांटिटी तो मिला नहीं है, मात्र 1600 टन का लिथियम मिला है, रिजर्व मिला है। ये काफी छोटा है लेकिन फिर भी ये अच्छी बात है कि यहाँ पे कुछ शुरुआत तो हुई है इंडिया के अंदर कम से कम। तो लिथियम का जो आपको पता ही होगा काफी इसका इस्तेमाल होता है हम लोग बैटरीज में, तो ये इंडिया के लिए अच्छी खबर है। और वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है लिथियम रिजर्व्स का? तो वो है हमारा बोलीविया। थोड़ा Karnataka के बारे में देखते हैं। तो Karnataka की जो हमारी कैपिटल है बंगलुरु, ऑफिशियल लैंग्वेज है कन्नड़ा। ये हमारी बनी थी कब? ये बनी थी हमारे 1 नवंबर 1956 को बनी थी। नेबरिंग स्टेट कौन कौन से हैं? तो हमारी गोवा है, गोवा देख सकते हैं, महाराष्ट्र है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, केरला है, तमिलनाडु है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट दो रिवर सिस्टम है, एक है कृष्णा, दूसरी है गोदावरी, सॉरी कावेरी। गेरसोप्पा फॉल यहाँ पे काफी फेमस है, वो हमारी Karnataka के अंदर ही मौजूद है। ये हमारी थर्ड हाईएस्ट प्लंज वाटरफॉल है। फर्स्ट हमारी मेघालय के अंदर है, नोआई खल्ली के नाम से जिसको जानते हैं हम लोग। श्रवण बेला जो हमारी जैन पिलग्रिमेज सेंटर है वो भी Karnataka के अंदर मौजूद है। गोल गुम्बज ऑफ बीजापुर भी Karnataka के अंदर है। यक्षगान ये पॉपुलर डांस फॉर्म है Karnataka का, ये वहां के कोस्टल डिस्ट्रिक्ट में परफॉर्म किया जाता है। Karnataka जो है हाईएस्ट प्रोड्यूसिंग है हमारे किसके लिए? तो कॉफी के लिए, सिल्क के लिए, रागी प्रोड्यूसिंग है, ये हमारी हाईएस्ट है यहाँ पे पूरे इंडिया में। सैंडल सोप और सैंडल ऑयल यहाँ पे काफी फेमस है, जैसा कि आप लोग देखते होंगे कि कई सारे प्रोडक्ट है सैंडल वुड सोप्स और यहाँ पे काफी मिलते हैं अलग अलग स्टेट्स में, कंट्रीज में, यहाँ से एक्सपोर्ट भी होता है। Karnataka को हम लोग बोलते हैं क्रेडल ऑफ इंडियन बैंकिंग भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे कई सारे बैंक का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है इनिशियली। जैसे हमारा हो गया syndicate bank, Canara bank, corporation bank और बहुत सारे करीब तीन सात आठ बैंक है जो यहीं पे चालू हुए हैं। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व यहाँ पे हैं जो है बांदीपुर, नागरहोल, बिलगिरी। और यहाँ पे जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो तीन स्टेट में नेबरिंग टच करता है, उसका नाम है अगस्त मलाई। ये हमारा Karnataka, तमिलनाडु, केरला तीनों में ही जाता है। नेशनल पार्क जो यहाँ पे है बांदीपुर हो गया, नागरहोल हो गया, कुद्रेमुख हो गया, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट ये हमारे नेशनल पार्क हैं। चीफ मिनिस्टर यहाँ के कौन है? तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हमारे बी एस येदियुरप्पा। Karnataka में अगर आपको ध्यान होगा कि मैसूरू के, मैसूर के अंदर ही मैसूरू के अंदर ही इंडिया का फर्स्ट सैंडलवुड म्यूजियम चालू किया गया था, ये अभी न्यूज में था, तो ये भी ध्यान में रखना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हो सकता है।
अभी next question is based on ICC. अभी हाल ही में इंडिया की तर, इंडिया की तरफ से BCCI रिप्रेजेंटेटिव को नॉमिनेट किया गया है आईसीसी बोर्ड में, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है क्या? जैसा। जैसा को आईसीसी बोर्ड में BCCI का रिप्रेजेंटेटिव बना के भेजा गया है। जैसा हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह के बेटे हैं। आईसीसी की हेडक्वार्टर कहाँ है? तो आईसीसी की हेडक्वार्टर होटल है हमारी दुबई में। आईसीसी जो हमारे क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है। Shashikumar Chitre, इनकी हाल ही में निधन हो गई है। तो आपको बताना है कौन से फील्ड से रिलेटेड थे, जर्नलिस्ट, एथलीट, मैथमेटिशियन या फिर एस्ट्रोफिजिक्स। तो सही आंसर है ये हमारे एस्ट्रोफिजिसिस्ट थे, खगोल भौतिक विज्ञानी थे। इनकी हाल ही में अभी देहांत हो गई है। इनको ऑलरेडी पद्म भूषण मिल चुका है और ये काफी इन्होंने काम किया है एस्ट्रोफिजिक्स पे, एस्ट्रोनॉमी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, making a general a Himalayan echo, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? Making a general Himalayan echo किसके द्वारा लिखी गई है? चेतन भगत, आर गिरिधरन, अल्फ्रेडो या कौनसम हिमालय सिंह। तो सही आंसर है हमारी लिखी गई है कौनसम हिमालय सिंह के द्वारा ये लिखी गई किताब। इसमें जो है कई सारे आर्मी के मेजर ऑपरेशंस को कवर किया गया है जो उन्नीस सौ अस्सी से बीच के उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ नब्बे के बीच में कंडक्ट की गई थी। तो दोस्तों इसी के साथ आज हम लोग का डेली एमसीक्यू का कार्यक्रम समाप्त होता है। आशा करते हैं आपको हमारा वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कृपया करके लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपके कोई भी कमेंट सजेशन है या फिर आप फीडबैक देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके दे सकते हैं। इस पीपीटी का PDF आप हमारे telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फिर कल मिलते हैं डेली एमसीक्यू के साथ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।